चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक न्यूज सबसे पहले पाईए बॉलिवुट के दवंग सल्मान खान को ऐसे ही बॉलिवुट का दवंग नहीं कहा जाता है क्योंकि इनकी फिल्म में जब भी बॉक्स आफिस पर रिलीज होती है हमेशा अपनी पुरानी फिल्मों का रिकार्ड तोड़ कर सल्मान खान खुद एक नया रिकार्ड बनाते हैं खास करके सलमान खान की फिल्म की एनॉंस में जब भी होती है मीडिया में सलमान खान की फिल्मों की चर्चा जोर सोर से होने लगती है इसी कड़ी में सलमान खान की अपकमिंग हिंदी फिल्म भारत के एनॉंस होते ही पॉलिवोड इंडस्टी में संसनी मच गई मीडिया रिपोर्ट की माने तो सल्मान खान भारत एक अलग अंदाज में नजर आने वाले हैं अगर हम इस फिल्म में एक्टर्स की बात करें तो फिल्म में उमीद किया जा रहा है एक वार फिर से कट्रीना कैफ की जोड़ी भारत में देखने को मिल सक्थ हलाकि आपको बता दे कि भारत के मेकर्स ने अभी तक कोई भी ऑफिसले स्टेंटमेंट नहीं दिया है फिल्म में सल्मान खान के साथ कट्रीना कैफ होने वाली है लेकिन जिस हिसाब से टाइगर जिन्दा है ने बॉक्स आफिस पर धमाल मचाया है उमीद जताई जा रही है कि भारत के फिल्म के मेकर कट्रीना कैफ के साथ सल्मान की जोड़ी एक और फिर से दर्सकों को देखने को मजबूर करेंगे